तो गाईज आपका बैट खामों से आपके बैट से रननी आ रहे हैं तो इसलिए आपने इस वीडियो पे किलिक किया है तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपनी फॉर्म में वापस आओगे तो आप देखते होंगे आपकी टीम मेट्स रन कर रहे हैं आपके जो फ्रेंड से वो रन कर रहे हैं पर आपके रन आ रहे हैं कभी एक महिने के बाद 50 आता है कभी दो महिने के बाद आता है मतलब बहुत जादा जूज रहो बहुत जादा परिशान हो तो इस वीडियो से आपकी सारी परिशानी सॉल्फ होने वाली है आज मैं आपको बताने वा तो मैं वह चीज़ इंप्लिमेंट करता हूँ तो बहुत अच्छा टोपिक है और अपना पूरा एक्सपरेंस दूँगा और अपने फ्रेंट्स का जिनसे मैं पूछता हूँ जो बैटिंग करते हैं जो कंटीनूर मनाते हैं तो चोदा सो लाइक सबसे बेकार खिलाड़ी हो आप कभी रन बनाई नहीं सकते हो यह सब के साथ होता है आउट फॉर्म सब बड़े से बड़े बैसमें जाते हैं आप देखते होंगे विराट कोली स्ट्राइम आप देख सकते हो पिछले दो साल से सतकनी आया उससे पहले हर दूसरे मैच में आप पूछते अब फॉर्म से डाउन है तो कोई भी ज्यादा बात नहीं करते हैं तो यह कारण होता है पर कमबैक वो करेंगे तो यही आपके साथ हो रहा है तो आपको डीमोटिवेट नहीं होना है अपने उपर बिलीव रखना है सबसे पहले यह बता रहा हूं इसको आपको य हम हैं तो सोचते हमारी फोल पे नहीं आ रहे हैं तो बहाई अक्सथीम तो काम आपको यहां पर करना है टेक्निक से जादा जबी फायदा होगा जबी आपके रनाएंगे तो सिंपल सी बात है हाँ टेक्निक भी कभी कभी खराब हो जाती है हम बैट फैक दिया वो सब होता है पर कंट्यूनी वो नहीं होता अगर बहुत दिनों से औफ फोर्म हो तो मारा मैंटसेट का भी थोड़ा फ़ोलन होता है तो आपको अपने दिमार्ण सेCar Es comercials naught kaub ka wad hè बाहर की और फालू gods कुछ नहीं होता है तो उनके साथ खेलो, अगर बढ़ों के साथ खेल रहो, उसमें क्या हो जाएगा, उसमें आपका confidence वापस आजाएगा, एक वहाँ पर पचासा मारोगे, सतर असी रन मारोगे, तो उससे आपको पता चल जाएगा, कि हाँ, शोट ऐसे लग रहे हैं, confidence वापस आजाएगा, कि किर विराड कोली इतना काम्याब क्यू थे, विलियम सन इतने काम्याब क्यू है, आप कोई भी देखतो, जो अच्छे सिंगल निकालते हैं, इतने काम्याब क्यू है, जो भी अच्छे सिंगल निकालते है, उनको बड़े टार्गेट कुछ लगते ही नहीं है, वो हंडर इतनी ज चाहिए उसमें चिंगारी होती है ना इनिंग खेलते वह नी चाहिए नी उससे क्या होगा उससे हमें जब भी बैटिंग करेंगे तो हमें रहेगा कि लूस्षोट नी खेलना है वोल बनी बनाई मिलेगी तो बहाल मारूगा वहना सिंगल निकालके नोने स्टाइक पे जादा दिन से चल तो छोटों में खेलके थोड़ा confidence वापस आजाएगा फिर बडों में अपना खेल सकते हो और किसी के साथ खेल सकते हो बस इससे क्या है confidence आपको वापस लाना है और अपने मन में डाल लो बात कि मुझे रन करने है तो करने है टागेट रखो कि 15-20 बोल नी अगर आप देख लो आपकी तीन गलती सेम है तो उस पर काम करना है अगर आप बाहरवाली जैसे विराट को ली बाहरवाली बोल पर आउट हो रहे हैं तो सीधा समय शैट कर लो कि बाहरवाली बोल मुझे चोड़नी है कुछ टाइम तक सिंपल आपको भी जितना सिंपल सोचोगे न किरिक्ट को तुना असान लगगा अगर आप डिफिकल्ट सोचोगे नहीं मेरा हैड गिर गया मैं सोट खेलने नहीं भाई अगर इतना टेक्निक में प्रॉब्म होता तो दौनी आज इतने बड़े खिलाडी नहीं होते हैं ना स सब्सक्राइब को पता कैसे होगा जब आप नोट करके लिख लोगे तो यह आपको आइडेय भी रहेगा तो आज ही नोट को बनाने स्टार करो और खुदी अनलाइस करो मैं पिछली तीन बार कहां उट हुआ अगर आप गलती सेम सेम कर रहे हो तो आपको सुधार नहीं है प्रक्टिस मैं अपना सुधार और अपना मैच खेल के फिर कमबैक करो और करोगे आप एक दिन कमबैक इसके मैं गारंटी ले रहा हूं जो मैंने आपको बात बताई बहुत डीप मैंने भी खुद एनलाइस किया बैटिंग को देखा है तो आप भी इसको डीप सोचो और र आदो जल्दी से और आपका इंस्टाग्राम पीपे से में अकाउंटे क्रिकर देशाल वहां पर भी आपका सपोर्ट चाहिए मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में हैंक्यू गाइस